Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर अपना pharmaceutical dosage form में, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं लोशंस के बारे में, है ना। लास्ट लेक्चर हमने लिनिमेंट पढ़ लिया था, अब हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, lotion के बारे में समझने वाले हैं। तो आप फटाफट देखें लोशंस क्या होते हैं। सबके घरों में lotion मिल जाएगा, बॉडी lotion के नाम से सबने सुना होगा, तो उनको हम लोशंस कहते हैं, ठीक है ना। तो अगर हम इसके इंट्रोडक्शन की बात करें तो देखें क्या क्या है यहाँ पर। A lotion is a low to medium viscosity. Lotion घर सब लोग घरों में देखते होंगे ना, हाथ पे लेते हैं, लगाते हैं, तो काफी कम विस्कोसिटी भी होती है और ज्यादा मतलब ओके ओके बहुत ज्यादा नहीं, लो टू मीडियम विस्कोसिटी का प्रोडक्ट होता है। मेडिकेटेड भी हो सकता है, नॉन मेडिकेटेड भी हो सकता है, दवाई वाला भी हो सकता है। जब आप किसी स्किन इन्फेक्शन होता है तब जो दवाई डॉक्टर लगाने को कहता है तो उसके अंदर मेडिसिन हो सकती है, तो उसको मेडिकेटेड lotion कहते हैं। अपने घरों में जो लगाते हैं मॉइस्चराइजर वगैरह होता है तो उसे हम नॉन मेडिकेटेड topical preparation बोल देते हैं। इंटेंडेड फॉर एप्लीकेशन, जिसका उद्देश्य है application to undertake skin without, to unbroken skin without friction. यहां बेटा एक बहुत बड़ी बात जो मार्क करनी है कि देखो, एक तो चीज लिनिमेंट और lotion में एक चीज तो क्लियर है कि अनब्रोकन स्किन, हमारी खाल स्किन कटी फटी नहीं होनी चाहिए। दूसरा, बहुत बहुत ज्यादा मार्क करेंगे, क्वेश्चन फंसता है, this is without friction, this is without friction. वो वाला रगड़ रगड़ के लगाने के लिए था, ये केवल नॉर्मल लगा देना है, छोड़ देना है, ठीक है ना। Apply to skin with absorbent, हम लोग जनरली इसे क्या है, कॉटन, हम वैसे हाथ से लगा लेते हैं, बट कायदा कहता है कि कॉटन कपड़ा या रुई लेकर के उससे लगाया जाता है, ठीक है ना। तो ये इसका सही तरीका होता है। आगे आते हैं, it is used for cooling, soothing और प्रोटेक्टिव पर्पस। इसका मेन काम क्या है, शरीर मतलब स्किन को ठंडक पहुंचाने के लिए, सूदिंग आराम पहुंचाने के लिए, और प्रोटेक्टिव प्रोटेक्ट करने के लिए बाहरी एनवायरनमेंट से, धूप से, डस्ट से, इन सब चीजों से। इसका एंटीसेप्टिक एक्शन भी होता है, जैसे कि बहुत ही कॉमन lotion है कैलामाइन lotion, वो एंटीसेप्टिक इन नेचर होता है, किसी टाइप का इंफेक्शन को रोकता है लगने से। Alcohol is sometime included in aqueous lotion for its cooling and soothing effect. Alcohol को हम लोग कई बार lotion में ऐड कर लेते हैं क्योंकि उसका कूलिंग और सूदिंग इफेक्ट होता है। एग्जाम्पल क्या है, सैलिसाइलिक एसिड lotion. अगर हम इस lotion की बात करें तो इसके अंदर क्या मिलता है हमको, अल्कोहल मिल जाएगा। Solid particles incorporated in lotion should be in finally divided state. अगर आप कोई सॉलिड पार्टिकल डाल रहे हो, सॉलिड पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हो, तो वो फाइनली डिवाइडेड स्टेट में होना चाहिए। फाइनली डिवाइडेड का मतलब होता है एकदम पिसा हुआ महीन, ठीक है, टू अवॉइड ग्रिटीनेस। ग्रिटीनेस मतलब होता है खुदरापन, लगाने पे खुदरापन सा नहीं लगना चाहिए।
Most lotions are oil in water emulsions but water in oil lotions are also formulated. ज्यादातर कैसे होते हैं, ज्यादातर कैसे होते हैं ऑयल इन वाटर टाइप। याद करेंगे lotion ज्यादातर कैसे ऑयल इन वाटर, वाटर यानी कि लगा लो तो पूरा बॉडी में एब्जॉर्ब हो जाए। लेकिन कई बार हम वाटर इन ऑयल टाइप के lotion भी प्रिपेयर करते हैं। The key component of lotions are the aqueous and oily phases. इसके जो की कंपोनेंट होते हैं मेन वो एक्वस और ऑयली फेजेस होते हैं। And emulsifying agent prevent separation of these two phases. अब एक्वस का मतलब हो गया पानी, ऑयली का मतलब हो गया तेल। अब पानी और तेल दोनों तो एक साथ रह नहीं सकते हैं, तो इसलिए हमें किसका इस्तेमाल करना पड़ेगा, इमल्सिफाइंग एजेंट का इस्तेमाल करना पड़ेगा जो प्रिवेंट करेगा separation of these two phases, जिसकी वजह से यह दोनों फेज आपस में अलग नहीं होंगे। क्लियर है? A wide variety of, wide मतलब और भी बहुत ज्यादा वैरायटी है, other ingredient such as fragrances, खुशबू, खुशबू के लिए हम किसी का इस्तेमाल कर सकते हैं, ग्लिसरॉल, पेट्रोलियम जेली चिकनाई के लिए, डाइज कलर के लिए, preservative, stabilising agent are commonly added to the lotions for improved organoleptic and preservation characteristics. ये सब चीजें क्यों डालते हैं, जिससे कि उसकी ऑर्गेनोलेप्टिक देखने में, छूने में अच्छा लगे और उसका प्रिजर्वेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स बढ़ जाए, यानी कि प्रिजर्व रहे लंबे समय तक, उसकी लाइफ बढ़ी रही है, नहीं कि दो चार महीने में खराब हो जाए। ठीक है, तो सब जनरल बातें हैं। मेन चीज जो हमें समझनी थी वो ये थी विदाउट फ्रिक्शन। क्लियर है? Okay, lotions can be used for topical delivery. Topical शरीर में ऊपर ही लगाया जाएगा, of medication such as antibiotics, antiseptic, antifungal, corticosteroid, anti acne, acne मतलब मुहासा हो गया, सूदिंग, प्रोटेक्टिव एजेंट, मतलब कि जितनी भी टॉपिकल डिलीवरी है, मतलब हमको हमारे बॉडी के ऊपर स्किन पे किसी टाइप का इन्फेक्शन है, उस इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए हमें कोई एंटीबायोटिक लगानी है, वहां पर कोई एंटीसेप्टिक इस्तेमाल करना है, कोई एंटीफंगल इस्तेमाल करना है, स्टीरॉयड इस्तेमाल करना है, ठीक है, मुहासे खत्म करने हैं, तो उन सब चीजों को दूर करने के लिए लोशंस के रूप में दवाइयां शरीर के ऊपर लगाई जाती है। नॉन, नॉन कोमेडोजेनिक, नॉन कोमेडोजेनिक यानी कि that do not block the natural pores of the skin. ध्यान रखना ये वर्ड को। हमारी बॉडी में जो नेचुरल पोर्स होते हैं जहां से पसीना वगैरह आता रहता है, ठीक है, वो अगर ब्लॉक हो जाएंगे तो दिक्कत होती है फिर, ठीक है ना। तो नॉन कोमेडोजेनिक lotions, ऐसे lotions जो इन पोर्स को ब्लॉक नहीं करेंगे, products are recommended for use on pimples. ज्यादातर मुहासे होते ही उन लोगों को है जिनकी स्किन के पोर्स ब्लॉक हो जाते हैं चिकनाई की वजह से। ऑयली स्किन होती है वो ब्लॉक हो जाते हैं, ब्लॉक होने की वजह से फिर क्या है, मवाद जो गंदगी होती है बाहर नहीं आ पाती, तो वहां पे पिंपल्स बनता है। तो ज्यादातर ऐसे केस में जिनको पिंपल्स की संभा-, आ, शिकायत है, एक्ने मुहासों की शिकायत है, उनके लिए नॉन कोमिडोजेनिक लोशंस का इस्तेमाल कराया जाता है उन लोगों को, ठीक है। इसीलिए कहते हैं मार्केट से कोई भी कुछ भी प्रोडक्ट ले लेता है ऐसा नहीं होता। देखना चाहिए कि कौन सा प्रोडक्ट हमारे स्किन को सूट करेगा। These lotions are also termed as non occlusive. Occlusive, non occlusive समझ में आ गया। प्रोटेक्टिव मतलब ये प्रोटेक्टिव लेयर नहीं बनाएंगे। Thus they may reduce acne और reduce the incidence of pimple. इस प्रकार ये रिड्यूस कम कर देते हैं एक्ने, मुहासे की घटनाओं को या मुहासों को कम कर देते हैं। The same drug substance can be formulated into lotion, cream and ointment. जो हम lotion के माध्यम से जो दवाई शरीर के ऊपर पहुंचाना चाह रहे हैं उसको हम लोग lotion, क्रीम और ऑइंटमेंट इन तीनों के माध्यम से पहुंचा सकते हैं। फिर creams are the most convenient of the three, but इन तीनों रूप में से क्रीम बहुत ही ज्यादा अच्छी और असर, मतलब एक तरह से कन्वीनियंट, मतलब कह लो कि आराम से क्रीम एक ऐसा साधन है जिसकी हेल्प से हम लोग दवाई को इजीली अपनी स्किन की सरफेस पे पहुंचा सकते हैं। बट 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 लेकिन are inappropriate for applications to regions of hairy skin. अगर बाल बहुत ज्यादा है तो वहां स्किन क्रीम लगाना दिक्कत देता है। सच एज द स्काल्प, अगर खोपड़ी पे लगाना है तो बाल बहुत ज्यादा है। Whereas a lotion is less viscous, lotion जो होता है कम गाढ़ा होता है, गाढ़ा कम है तो इजीली बालों की खोपड़ी पे या जहां बाल बहुत ज्यादा है वहां लगाए जा सकते हैं। And may be readily apply to this area, और इस प्रकार क्योंकि गाढ़े कम होते हैं तो जहां पे बाल बहुत ज्यादा है शरीर में वहां पे हम इनको इजीली लगा सकते हैं। मैनी मेडिकेटेड शैम्पूज आर, बहुत सारे शैम्पूज जिसके अंदर दवाइयां होती है, जैसे कि डेंड्रफ वाला होते हैं, आर इनफैक्ट जो कि हकीकत में lotion ही होते हैं। Lotions have an advantage that they may be spread thinly compare to cream. ये काफी पतला, मतलब क्रीम तो थोड़ा सा उसकी परत मोटी रहती है, क्रीम लगाओ तो थोड़ी गाढ़ी मोटी परत रहती है, लोशंस की परत एकदम पतली पतली पूरी लग जाती है। ठीक है, आ, क्रीम और ऑइंटमेंट, जो lotion है क्रीम और ऑइंटमेंट के कंपैरिजन में काफी पतली परत लगा, आ, काफी पतली परत होती है उसकी जो पूरी फैल जाती है। And may economically cover a large area of skin, जहां पे एक क्रीम जो काफी कॉस्टली होती है वो थोड़ा सा एरिया कवर करेगी, जरा सा lotion पूरा बॉडी को अच्छे से कवर कर सकता है। तो इकोनॉमिकली तो हमें सस्ता ही पड़ेगा इस प्रकार से वो। कंटेनर की बात करें तो यहाँ पे भी कलर फ्लूटेड कंटेनर्स होते हैं in order to distinguish them from the preparations meant for internal use. ऐसी बोतल का हम इस्तेमाल करते हैं कलर्ड बोतल का, जिससे कि जो बोतल हमारी इंटरनल यूज के लिए बनी है, यानी कि जिन दवाइयों को सिरप को हम पियेंगे उससे वो अलग से पहचान में आ जाएं। लेबलिंग रहेगी for external use only, shake well before use, ये लेबलिंग सेम रहेगी जो लिनिमेंट वाली थी। स्टोरेज की बात करें, store in well filled well closed in air tight container in cool and dry place. तो वही है, एयर टाइट कंटेनर में कूल और ड्राई प्लेस में रखना है, यही इसकी क्या हो जाएगी, स्टोरेज हो जाएगी।
Now properties of lotion की बात करें तो मोस्ट लोशंस आर वाटर और वाटर अल्कोहल सिस्टम। ज्यादातर कैसे होते हैं, वाटर अल्कोहल सिस्टम होते हैं। A small amount of alcohol is added to help dissolve the active ingredient. Alcohol का इस्तेमाल इसलिए करते हैं जिससे कि जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स है वो उसके अंदर अच्छे से डिसॉल्व हो जाएं and accelerate the evaporation of the solvent from the skin surface. और जिससे कि सॉल्वेंट अल्कोहल क्या होगा, तुरंत उड़ जाएगा, केवल वहां पे हमारी दवाई दवाई रह जाएगी और वो इजीली फिर क्या होगी, पेनिट्रेट करेगी। Most acne lotions are water alcohol that evaporate quickly, they are not sticky and dry. ठीक है ना, ज्यादातर जो एक्ने lotion होते हैं उसमें क्या होता है, वाटर अल्कोहल होते हैं, तुरंत उड़ जाता है। उड़ने की वजह से क्या होगा, वहां के जो पोर्स वगैरह होंगे वो जल्द क्लॉग नहीं होंगे, ब्लॉक नहीं होंगे, और जो मेडिसिन है वो इजीली वहां पर अपना इफेक्ट दिखाएंगी। Emulsion type lotion is usually not dry. जो इमल्शन टाइप होते हैं वो सूखते नहीं है, ये सब तो ऊपर दोनों सूख गए थे, एवोपरेट हो गए थे। Depending on water content, high water and और less oil will make drying dryer. ठीक है, इसको छोड़ देंगे, यहां से छोड़ दो इसको। Okay, emulsion type lotion is usually not dry depending on water content. Water content के हिसाब से जो होता है वो क्या होता है, ये सूखते नहीं है ये। Lotion is easy to spread on large areas, लंबे एरिया से बहुत ज्यादा एरिया में इजीली स्प्रेड कर सकते हैं, फैला सकते हैं। Lotion is suitable for hair area, जहां पे बाल वगैरह है वहां पे अप्लाई कर सकते हैं। Prone to folliculitis, acne skin, trigeminal region. ठीक है ना, ट्राइजेमिनल क्या होता है, सुटेबल फॉर हेयर एरिया और प्रोन टू फॉलिकुलाइटिस और एक्ने स्किन। ऐसा एरिया जहां पे बाल हो, ऐसे एरिया जहां पे फॉलिकुलाइट, एक तरह फॉलिकल या मुहासे होने की संभावना हो, या ट्राइजेमिनल रीजन्स जो होते हैं, ट्राइजेमिनल जो अपना ये यहाँ पर रहता है ना, इस टाइप से हिस्सा होता है, ठीक है, तो इन हिस्सों में लोशंस का अप्लाई करना काफी आसान रहता है। ठीक है, नाउ एडवांटेज क्या है, एवोपरेट वेल, इजीली उड़ जाता है ये, गुड फॉर लार्ज एरियाज, लंबे एरिया में फैला के लगा सकते हैं, good for hairy areas, hairy areas में लगा सकते हैं। Drug from the lotions are well absorb by the skin, lotions के माध्यम से दवाइयां बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाती हैं। Drugs in the form of lotion have higher bio availability, इनकी बायो अवेलेबिलिटी ज्यादा हो जाती है। Lotions have long term stability, इनकी स्टेबिलिटी भी ज्यादा है। नॉन ग्रीजी है। Lotion spread on the skin very easily over large area, काफी इजीली ये स्किन के ऊपर अप्लाई किए जा सकते हैं और लंबे एरिया में फैला के लगाए जा सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या है, अल्कोहल बेस विल इरिटेट और स्टिंग। जो अल्कोहल होता है वो कई बार क्या कर सकता है, हमारी स्किन को इरिटेट कर सकता है, ठीक है, या स्टिंग चुभ सकता है स्किन में ना, जलन जैसी हो सकती है।
Lotion may clog skin pores and increase acne, कई बार ऐसा हो सकता है। देखो वैसे तो ये काम ये करता नहीं है, लेकिन ऐसा कर भी सकता है, ऐसा हो जाता है कई बार, ठीक है ना। तो इसका अपोजिट हो गया। During application of lotion care need to be taken to avoid accidental exposure to eye. ध्यान रखना है कि ये आंखों में ना चला जाए। तो जितना भी टॉपिकल एप्लीकेशन है, ये लाइन सबके लिए हम लिख सकते हैं कि वो आंखों में ना चला जाए, सबके लिए लिख सकते हैं। Lotion may accelerate the skin ageing, ठीक है, इसकी वजह से स्किन की एजिंग, स्किन का बुढ़ापा बढ़ सकता है। Lotion may show systemic side effect, side effect हो सकते हैं, तो एक्सेप्शन इज ऑलवेज देयर, तो ये घटनाएं घट सकती हैं। ये इस तरह से सब ये डिसएडवांटेज आप कहीं पे भी इसको लिख सकते हो। इंडिकेशन कहाँ कहाँ हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ये सब आ, हमारी स्किन की बीमारियां हैं, eczema, impetigo, sunburn, dermatitis, varicose ulcer और सोरियासिस। ये सब हमारी क्या है, स्किन की प्रॉब्लम्स हैं, स्किन की दिक्कत है, जो क्या है होने पर हम लोग लोशंस का इस्तेमाल करते हैं। सम लोशंस, कुछ लोशंस के देख ले हम लोग जो घरों में इस्तेमाल होते हैं। सनस्क्रीन सबने लगाया होगा, जो धूप में हमें खासकर यूवी लाइट से बचाता है हमको, है ना। Body lotions, this lotion are used to stop moisture leaving. Body lotion हम क्यों लगाते हैं, जिससे कि बॉडी से मॉइस्चर उड़ ना जाए, बॉडी हमारी रूखी ना हो जाए। And keep the skin soft, smooth and hydrated. हमारी स्किन को मुलायम रखता है, स्मूथ रखता है और हाइड्रेटेड, नम रखता है। Hair lotion, this lotion are used to hair to improve and stimulate the hair follicle, ठीक है, हमारे बालों के टेक्सचर को इंप्रूव करता है और बालों के जो हेयर फॉलिकल है, जहां जिसके अंदर बाल हमारे लगे हुए होते हैं, उनको एक्टिवेट करता है, जिससे कि बालों की ग्रोथ अच्छी होती है। Face lotion, these are called bleaching lotion which alter the colour of the skin. Skin का थोड़ा सा कलर चेंज कर देता है, गोरे गोरे लगते हैं ना लोग, लगा लेते हैं, हाँ हम गोरे हो गए, ठीक है। ह्यूमेक्टेंट, वही पानी को एब्जॉर्ब करने वाला। This lotion keep the skin hydrated. अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा रूखी सूखी होती है तो आप ह्यूमेक्टेंट lotion का इस्तेमाल कर सकते हैं। Astringent lotion, it is dual purpose. इसके दो पर्पस होते हैं, lotion that cleanses and moisturizes, clean करेगा और मॉइस्चराइज करेगा फेस को, ठीक है ना। मेकअप को निकालने में हेल्प करेगा, डर्ट, डस्ट, इन सब इंप्योरिटीज को निकालने में हेल्प करेगा। अब ये क्वेश्चन डेफिनेशन के बाद जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है वो ये difference between liniment and lotion. ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो अक्सर आता है। ये ऑयल बेस है, लिनिमेंट ऑयल बेस है, this is water based, used for muscle pain और स्टिफनेस, है ना, दर्द के लिए एक तरह से पेन में इस्तेमाल होता है। And this is moisturising, soothing and healing, skin के लिए इस्तेमाल होता है। Apply to skin with friction, very important, and rubbing, gently applied without friction with the help of absorbent. आराम से लगाया जाता है, इसको रगड़ रगड़ के लगाया जाता है लिनिमेंट को।
Usually used before and after the exercise, exercise करने से पहले और बाद में लगाते हैं जिससे कि मांसपेशियों में राहत मिले। यूज डेली और एज नीडेड फॉर स्किन, इसको हम डेली इस्तेमाल कर सकते हैं जब हमको जरूरत है, ठीक है, उसके अनुसार। Often leave a residue, residue मतलब एक दाग धप्पा छोड़ देता है, यहां पर ऐसा नहीं होता है। एब्जॉर्ब इनटू द स्किन में पूरी एब्जॉर्ब हो जाती है विदाउट लीविंग रेसिड्यू, किसी प्रकार का पीछे कुछ छोड़ता नहीं है दाग धप्पा। Turpentine liniment, calamine lotion, bentonite lotion, ये एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक है ना। ये बेटा कम से कम तीन नंबर का क्वेश्चन मान के चलो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। एक और देख लें, क्रीम और lotion के बीच में, ये भी अक्सर आ जाता है। तो यहां पर क्या है, मोर अमाउंट ऑफ ऑयल, यहां पर ऑयल का अमाउंट क्या है, थोड़ा ज्यादा होता है, यहां पर वाटर का इस्तेमाल है। Drops of water are added to the oil, यहां पर वाटर ऑयल में ऐड होते हैं। Drops of oils are added to the water, यहां पर ऑयल की कुछ ड्रॉप हम लोग पानी में ऐड करते हैं। ये थिक लिक्विड होता है और सेमी सॉलिड प्रिपरेशन है। ये थिक है, स्मूथ लिक्विड सॉल्यूशन, कैसे होते हैं, लिक्विड सॉल्यूशंस होते हैं ये। ये सेमी सॉलिड प्रिपरेशन है। थिकर कंसिस्टेंसी, काफी मोटे होते हैं ये, ये थिनर होते हैं, काफी पतले होते हैं ये। ग्रीसी होता है, रिच एंड हैवी, है ना, काफी चिकनाई युक्त होगा ये, नॉन ग्रीसी रहता है और हल्का होता है। वेट अगर उठाओगे उतना सा ही पार्ट इसका उठाओगे तो हैवी होता है, उतना ही पार्ट इसका उठाओगे तो हल्का होता है। Suitable for dry and extremely dry skin, dry और बहुत ज्यादा सूखी स्किन के लिए सूटेबल है। Suitable for mild to slightly dry skin, अगर बहुत ज्यादा स्किन ड्राई है तो इसका इस्तेमाल करोगे, हल्की फुल्की ड्राई है तो lotion का इस्तेमाल कर लोगे। Used at night and during winter, use during the day and during the summer, इसका इस्तेमाल दिन में और समर में होता है। पैक्ड इन जार्स, ये जार्स में आते हैं इस तरीके से, और ये क्या है, बोटल्स में है ना, बोटल्स आते हैं पतली पतली, दबाते हैं उसमें से निकल के आता है। क्लियर है बातें, ठीक है। तो बेटा डिफरेंस वाले क्वेश्चंस काफी आते हैं एग्जाम में, पूछे जाते हैं, तो ये तुम लोगों को याद करने हैं, सबके डिफरेंस जरूरी है, ये इंपॉर्टेंट है। क्लियर है, आगे आते हैं, प्रिपरेशन देख लें। तो प्रिपरेशन इसकी बहुत सिंपल है। Lotions are prepared by triturating, है ना, मिलाते जाओ पीसते जाओ, मिलाते जाओ पीसते, मतलब मिलाते जाओ हिलाते जाओ, मिलाते जाओ हिलाते जाओ, जो अपना वो होता है ना मोटर और pestle. The ingredient to a smooth paste, एक पतला सा पेस्ट बन जाएगा, बहुत ही स्मूथ बन जाएगा। And then adding the remaining liquid phase, और बाद में बचा हुआ जो लिक्विड फेस होता है, पानी होता है या जो भी हो, उसको पूरा डाल देंगे जितना वॉल्यूम हमें चाहिए, और हमारा बनके lotion तैयार हो गया। तो इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट lotion जो पूछा जा सकता है वो है कैलामाइन lotion, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम कैलामाइन ले लिया हमने। अच्छा ध्यान रखना, यहाँ पर कुछ कई बार ट्रिक हो जाती है, ट्रिक मैं बता दूं क्या है। ये बेटा थाउजेंड एम एल के लिए, कितने के लिए, थाउजेंड। अगर यही हम लोग हंड्रेड एम एल के लिए कर लें, किसके लिए कर लें, हंड्रेड मतलब इसका वन टेंथ हो गया, तो इसका वन टेंथ के लिए यही एक डेढ़ सौ की जगह कितना हो जाएगा, पंद्रह ग्राम हो जाएगा, पचास की जगह पांच ग्राम हो जाएगा, तीस की जगह तीन ग्राम और पांच की जगह ये पॉइंट फाइव हो जाएगा। सबको दस से डिवाइड कर देंगे, ये पचास की जगह पांच हो जाएगा और ये हंड्रेड एम एल हो जाएगा। तो हंड्रेड एम एल के लिए बोलता है तो ये कर देंगे, थाउजेंड एम एल के लिए बोलेगा तो ये कर लेंगे अगर बोलता है तो। अदरवाइज तो तुम्हें याद कर लो, किसी बुक में ऐसा दिया होगा, किसी बुक में थाउजेंड एम एल वाला दे रखा होगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम यहां से दस हजार का भी निकाल सकते हैं। क्लियर है? ओके, मेथड वही है, डिसॉल्व द सोडियम सिट्रेट, ठीक है ना। सोडियम सिट्रेट को डिसॉल्व करेंगे इन रोज वाटर, तो देख लेंगे सोडियम सिट्रेट को रोज वाटर में, पहला point. Triturate the calamine zinc oxide and bentonite in in a solution of sodium citrate. अब कैलामाइन, जिंक ऑक्साइड और बेंटोनाइट, इन तीनों को ले लेंगे और इस ये जो सोल्यूशन आ गया इसमें मिला करके ट्राइटुरेट खूब सारा मिलाएंगे मिलाएंगे मिलाएंगे, जिससे गाढ़ा गाढ़ा पेस्ट बन जाए, ठीक है। एंड द लिक्विफाइड फिनॉल, जो लिक्विफाइड फिनॉल है उसको हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे इस लिक्विफाइड फिनॉल को। ऐड द ग्लिसरीन, फिर ग्लिसरीन ऐड करेंगे, फिर फाइनली क्या करेंगे, add purified water in sufficient quantity to produce the required volume. पानी फिर आखिर में उतना डालेंगे जितना हमें मान लो सौ एम एल चाहिए और हमने सब कुछ मिलाया तो हमारा साठ एम एल हो गया, तो चालीस एम एल पानी और डाल देंगे। तो जितना क्वांटिटी में और बचा हुआ हमें अमाउंट चाहिए होगा उतना रिक्वायर्ड वॉल्यूम पानी का डाल देंगे और हमारा lotion बनके तैयार हो गया। Transfer the lotion to a bottle, cork, cork लगा देंगे, बोतल बंद कर देंगे, लेबल लगा देंगे और डिस्पेंस कर देंगे, भाई ले जाओ जाओ, lotion तुम्हारा तैयार है, ठीक है, क्लियर है। अब क्योंकि मैंने बताया कि कैलामाइन lotion हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसमें कई बार उसके अंदर की चीजें पूछ ली जाती हैं, तो आओ हम उसकी बात करें। कैलामाइन क्या होता है, व्हाट इज कैलामाइन? तो zinc oxide plus ferric oxide अपना मिलकर क्या बनाएगा, कैलामाइन बनाएगा। तो F E two O three impart colour, ये कलर देता है, एंड इट इज इरिटेंट, ये इरिटेंट है। So apply to only over intact skin, इसीलिए जो स्किन हमारी जुड़ी हुई है वहीं पे लगाना तो, तो ठीक है, कटी फटी जगह पे लगा दिया तो जलन पैदा कर देगा। Not on open wound, open wound में इसको नहीं लगाना है। जिंक ऑक्साइड ये एंटीसेप्टिक होता है, एस्ट्रिंजेंट होता है, प्रोटेक्टिव होता है एंड सूदिंग एजेंट की तरह कई सारी तरीके से बिहेव करता है। It is substances that precipitate protein but do not penetrate cell. ऊपर की सेल की प्रोटीन होती है प्रेसिपिटेट कर देगा, तो कई सारे सेल प्रोटीन को कोगुलेट कर देता है, इससे स्किन में खिंचाव आता है, स्किन में एक तरह से ग्लो चमक आ जाती है। Thus affecting superficial layer of only, जो सबसे ऊपरी परत है सुपरफिशियल, केवल उसको असर डालता है ये। बेंटोनाइट क्या है? हाइड्रेटेड एल्यूमिनियम सिलिकेट। तो ये क्वेश्चन आ सकता है क्या होता है bentonite. When water is added, जब इसमें पानी डालते हैं ये स्वेल अप, फूल जाता है to give a gel like but non viscous consistency, gel की तरह हो जाता है बट गाढ़ा नहीं होगा, ठीक है। It act as suspending agent and reduce viscosity.
सस्पेंडिंग एजेंट की तरह बिहेव करेगा और विस्कोसिटी को रिड्यूस करता है। It help to make the lotion uniform, ये मदद करता है कि हमारा lotion पूरा एक समान रहे। ग्लिसरीन ये हाइग्रोस्कोपिक है, prevent drying of lotion, lotion को सूखने से बचाता है, ठीक है, कि lotion कहीं पूरा सूख ना जाए। So lotion remain at the site of application for longer time, lotion जल्दी सूखेगा नहीं तो जहाँ लगाया वहाँ लंबे समय तक lotion हमारा बना रहता है। ये ऑल एंटीसेप्टिक भी है, इमोलिएंट भी है, soothes the, soothes and soften the skin, soothing effect डालेगा और स्किन को सॉफ्ट भी करता है। तो कई सारे काम है इसके। फॉर्म्स एन ऑक्लूसिव फिल्म, देखो ऑक्लूसिव वर्ड फिर आ गया। Forms an occlusive film cover over skin and prevent the evaporation, skin के ऊपर एक कवरिंग बना लेगा, वहाँ पे एवोपरेशन नहीं होने देगा, यानी कि उसको सूखने नहीं देगा, स्किन को, स्किन के अंदर से नमी को बाहर नहीं जाने देगा। Thus restores the elasticity of cracked and dry skin, जो सूखी स्किन है उसकी इलास्टिसिटी और उसको एज इट इज मेंटेन करेगा, हील करने की कोशिश करेगा। प्रिकॉशन क्या लेना है हमको, should not be applied on wounds और इंजर्ड एरिया, जो कहीं चोट लग गई है या खाल टूट गई है तो वहाँ पे इसको नहीं लगाना है, because it precipitate proteins and forms layer which prevent healing. ये प्रोटीन को प्रेसिपिटेट कर देगा और एक लेयर बना देगा, उसकी वजह से वो जगह जहाँ पे इसको लगा दिया वहाँ पे चोट जल्दी भरेगी नहीं। लोग लैक्टोकैलामाइन है ना, मार्केट में तुम लोग देखते होगे, ये हो गया कैलामाइन lotion, मार्केट में आता है लैक्टोकैलामाइन। तो ये क्या चीज है, it's market preparation which contain casein and phenol besides the normal constituent. जो ऊपर के कंटेंट था वो तो रहेगा रहेगा, साथ में कैसीन और फिनोल भी आ जाता है, ठीक है ना। Casein act as soothing agent while phenol act as a preservative. Phenol कैसे एक्ट कर रहा है, प्रिजर्वेटिव एंड एंटीसेप्टिक की तरह, ठीक है ना। तो उसको मार्केट में जो आता है उसको हम लोग कहते हैं लैक्टोकैलामाइन, ठीक है ना। अब क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट बेटा, ये सभी जितना भी topical preparation है सब में यही चीज होगी। हम पीएच का टेस्ट करते हैं, पीएच मीटर होता है, फिजिकल अपीयरेंस दिखने में कैसा लग रहा है, विस्कोसिटी कितना गाढ़ा है, एसए, एसए से हम क्या पता लगाते हैं कि जो मेडिकल या मेडिसिन हमने डाली है वो सही मात्रा में पहुँची उतनी है या नहीं है। इरिटेंसी, इरिटेट तो नहीं कर रहा, और तमाम तरह के टेस्ट जो दूसरे में हम किए थे वो हम सब जगह कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हम लोग ये स्किन के ऊपर लगा रहे हैं। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और ये अपना लेक्चर खत्म होता है। ये छोटू मोटू लेक्चर था, बहुत बड़ा लेक्चर नहीं था, तो lotion छोटा सा लेक्चर था, ठीक है। इसके बाद एक लेक्चर और है topical preparation के अंदर, सपोजिटरीज एंड पेसरीज, ठीक है ना, वो एक लेक्चर और है उसमें वो खत्म हो जाएगा। तो बेटा पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, कोई प्रॉब्लम आए तो मुझे कॉल करते रहो और रिवीजन करते रहो। All the best.